जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत बहुत स्वागत है आपका Team Nishtha पर। तो आज का सेशन हम डिस्कस करने वाले हैं कि क्यों Civil Services के aspirants और CDS के aspirants fail to score good marks in CAPF। Generally अगर आप CAPF Central Armed Police Forces assistant commandant direct entry का एग्जामिनेशन देखेंगे तो दो सेट ऑफ स्टूडेंट सबसे ज्यादा इस एग्जाम को देते हैं। एक Civil Services के एस्पिरेंट जो कि इसको एक बैकअप प्लान के रूप में देखते हैं, और CDS aspirant जिनके जो पैशनेट हैं आर्म्ड फोर्सेस को लेकर, वर्दी को लेकर, वो इस एग्जाम को में अपीयर होते हैं। पर दोनों ही सेट ऑफ स्टूडेंट्स जो हैं कुछ बहुत बेसिक गलतियां करते हैं इस एग्जाम में बैठने से पहले, क्योंकि उनका मेन फोकस एक दूसरा एग्जाम है। और जो CAPF का एग्जाम है, अगर मैं कहूं कि वो CDS और Civil Services के कहीं बीच में लाई करता है। यहां पर दोनों ही सेट ऑफ aspirants को अगर वो अप, अपने मेन एग्जाम के साथ साथ CAPF का एग्जाम अगर फोकस कर रहे हैं तो उनको किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए ताकि वो CAPF भी क्लियर कर सके अच्छे मार्क्स के साथ, उसके बारे में मैं आज चर्चा करने वाला हूं। सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा CDS aspirants के बारे में। ठीक है जी, CDS aspirants जो हैं वो बेशक ओटीए के लिए जा रहे हों या फिर वो जो है आईएनए, आईएमए और एएफए के लिए जा रहे हों, उनके लिए ये रहता है कि सबसे इंपॉर्टेंट जो सब्जेक्ट रहता है वो इंग्लिश रहता है, क्योंकि वो काफी स्कोरिंग है, उसमें बहुत सारे बच्चे सौ में से सेवेंटी प्लस मार्क्स भी स्कोर करते हैं। तो generalstudies जो है उनको एक बहुत बेसिक लेवल का उनको पढ़ना रहता है। अगर आपके generalstudies में थर्टी मार्क्स भी आ गए, थर्टी प्लस मार्क्स भी आ गए, तो आपका बहुत कंफर्टेबली जो है रिटर्न क्लियर हो जाएगा, प्रोवाइडेड आपने सेवेंटी प्लस जो है इंग्लिश में ले लिए हैं। तो बहुत ज्यादा आपको इंग्लिश जो है फोकस करने की जरूरत नहीं। अच्छा, जो सेकंड स्टेज है ssb है, उसमें भी अगर मैं लेक्चरेट का टॉपिक निकाल दूं तो उसके अलावा बहुत ज्यादा आपको generalstudies की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, इंटरव्यू में हो सकता है कि पर्सनल इंटरव्यू में थोड़ा बहुत पूछ लिया जाए या लेक्चरेट के टॉपिक में उसकी जरूरत पड़ती है। Apart from that generalstudies उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट वेटेज नहीं रखता है जितना कि CAPF में रखता है। अच्छा, अब देखो CDS के पेपर में जो जीके का पेपर या कह लीजिए जीएस का जो पेपर है उसमें 120 क्वेश्चंस आते हैं, और इसका जो paper1 है, जो paper1 है इसमें आपके आते हैं 125 क्वेश्चंस। ठीक है जी, अब आप इस चीज से समझो कि इसके 120 क्वेश्चंस जो हैं वो 100 मार्क्स के हैं, और जैसे मैंने आपको बताया कि 120 क्वेश्चंस किसके रहते हैं, इंग्लिश के रहते हैं। तो इसमें कहीं ना कहीं कह लीजिए पलड़ा इसका भारी हो जाता है। अच्छा, अगर मैं क्वेश्चंस की कॉम्पोजिशन की बात करूं तो आठ सब्जेक्ट, आठ सब्जेक्ट कैसे?
history, geography, polity, economy, physics, chemistry, bio, currentaffairs. ठीक है, अगर मैं इसको एक सब्जेक्ट्स के रूप में देखूं तो ये आठ सब्जेक्ट्स जो हैं इस 120 क्वेश्चंस में आपका लाई करते हैं। इसमें 125 क्वेश्चन में ये जो आठ सब्जेक्ट हैं ये तो है ही physics, chemistry, bio, history, geography, polity, economy, currentaffairs. ठीक है, तो इन आठ सब्जेक्ट्स को देखूं तो उसके साथ साथ मैथ्स स्लैश रीजनिंग भी आता है। ठीक है, अब जो बच्चे यहां पर ओटीए के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं वो इस पार्ट को ध्यान नहीं देते हैं, उतना फोकस नहीं करते हैं। तो ये अराउंड 20 क्वेश्चंस आपको यहां पर देखने को मिलते हैं। किसी साल 18 हो सकते हैं, किसी साल 21 हो सकते हैं, बट ब्रॉडली जो है 18 से 20 क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। जैसे CAPF 2024 की बात करूं तो सीधा सीधा 20 क्वेश्चन जो हैं इस पर्टिकुलर सेक्शन में से पूछे जाते थे। अच्छा, ये 20 क्वेश्चन ना बहुत ज्यादा स्कोरिंग है, जिसमें आप 15, 16, 17 क्वेश्चन सही कर सकते हो, बिल्कुल कंफर्म सही कर सकते हो। तो क्योंकि जीएस के बाकी क्वेश्चंस में हमेशा एक एम्बिग्यूटी बनी रहेगी, हमेशा एक डाउट बना रहेगा। आप कितना भी डिटेल में चीजें जाकर पढ़ें, पेपर में आप उतना कॉन्फिडेंट जो है एक डाउट हमेशा रहेगा। जैसे CDS 2 2024 में पॉलिटी लगभग ना के बराबर पूछा, ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चन एंशिएंट और मेडिवल में बहुत ज्यादा आर्ट एंड कल्चर पूछ लिया। तो generalstudies में हमेशा ये एम्बिग्यूटी बनी रहेगी, पर मैथ्स वाला पार्ट जो है बहुत स्कोरिंग होता है। ठीक है, तो ये एक पहला पार्ट है जहां पर CDS के स्टूडेंट्स जो हैं वो आ, कह लीजिए कमजोर पड़ जाते हैं CAPF एग्जामिनेशन में। पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट क्या है कि इस पूरे के पूरे में 125 क्वेश्चन मतलब 250 मार्क्स, ठीक है जी। अच्छा, अब इसके बाद आपका आता है किसका एग्जाम, paper2, जो कि डिस्क्रिप्टिव है। paper2 में जो कॉम्पोजिशन है उसमें पहला जो क्वेश्चन है वो एसेस का है, ठीक है। एसे 20 मार्क्स का, 20 इंटू फोर एटी मार्क्स, ठीक है। फिर 20 इंटू टू फोर्टी मार्क्स का आर्गुमेंट राइटिंग, और 10 इंटू टू ट्वेंटी मार्क्स का क्या हो गया आपका रिपोर्ट राइटिंग। कितने मार्क्स हो गए? 140 मार्क्स। ये 140 मार्क्स भी जीएस पे ही निर्भर करते हैं, ठीक है। ये किस पे निर्भर करते हैं? जीएस पे ही। अब देख लो 250, अच्छा उसके बाद आपका कॉम्प्रीहेंशन है, प्रेसी राइटिंग है और ग्रामर है, वो 60 मार्क्स का है। तो 250 प्लस 140 कितना हो गया? 390, ठीक है जी, 390, ध्यान देना। अच्छा, अब जो इंटरव्यू है वो यूपीएससी बोर्ड में होता है, ठीक है जी, यूपीएससी बोर्ड जो है उसका इंटरव्यू लेता है, 150 मार्क्स का इंटरव्यू है, वो भी आपका कहीं ना कहीं दो, that is a personality test, वो आपके बहुत ज्यादा बायोडाटा या डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म जिसे हम डैफ बोलते हैं उस पर निर्भर करता है, बट उसमें भी एक कह लीजिए generalstudies का काफी बड़ा रोल, अ, प्ले होता है। कहीं ना कहीं आपको, अ, कहते हैं दीन दुनिया के बारे में नॉलेज है तो ज्यादा आप बेहतर करके आएँगे इंटरव्यू में। तो सीधा सीधा अगर मैं चलो उस एस्पेक्ट को, पर्सनैलिटी टेस्ट वाले एस्पेक्ट को अभी एक बार साइड भी रख दूँ, तो आउट ऑफ 600 मार्क्स 390 मार्क्स तो सीधा सीधा आपके किस पे निर्भर करते हैं, generalstudies पे। ठीक है, आपका generalstudies कितना अच्छा है उस पे निर्भर करते हैं। ठीक है, अच्छा आप इसमें से जो 20 क्वेश्चन है 40 मार्क्स, ठीक है, इसको अगर मैं कह दूँ कि ये मैथ्स और रीजनिंग का पार्ट है तो भी 350 मार्क्स, ठीक है, 350 मार्क्स जो ये 8 सब्जेक्ट हैं, ठीक है, ये जो 8 सब्जेक्ट हमने डिस्कस किया, ठीक है जी, ये जो 8 सब्जेक्ट हमने डिस्कस किए जो कि, अ, CDS के जीके पेपर में आते हैं, जो कि टोटल सिलेक्शन में, देखो अगर आप ओटीए के लिए जा रहे हो तो 200 नंबर, 200 नंबर का ssb 400 नंबर, तो पूरे 400 नंबर में जीएस का आपका कितना पोर्शन था, 100 मार्क्स का, उसमें भी आपने 30 मार्क्स 35 भी लिए, चल गया काम। ठीक है, तो पूरे सिलेक्शन प्रोसेस में 35 मार्क्स लेके जीएस में आपकी नैया पार हो गई। यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पर आपका जीएस का बहुत बड़ा हिस्सा है, और अगर आप इसमें अच्छे नहीं हैं, अगर आप जीएस में अच्छे नहीं है, जीएस में बिल्कुल आप CDS में बिल्कुल 30 मार्क्स लेने वाले में आ रहे हैं, 35 लेने में आ रहे हैं, तो ये वाली यहाँ पर कहानी नहीं चलेगी। ठीक है जी, यहाँ पर हो जाएगा काम खराब। तो ये है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट। पहला पॉइंट क्या हो गया, जैसे मैंने आपको बताया मैथ्स और रीजनिंग पे फोकस ना करना। दूसरा पॉइंट हो गया जीएस पे फोकस ना करना। तीसरा पॉइंट है, तीसरा पॉइंट है paper2, ठीक है, paper2 में रिटन की प्रैक्टिस, ठीक है जी, रिटन की प्रैक्टिस, क्योंकि अगर आप, अ, ठीक है जी, अगर आप CDS aspirant हैं तो आप रिटन की प्रैक्टिस बहुत ज्यादा नहीं करते हैं, ठीक है, नहीं मतलब थोड़ी बहुत क्या, बिल्कुल ही नहीं करते हैं, तो बहुत सारे बच्चों को बहुत ज्यादा डर लगता है, मतलब वो आखिरी समय तक अपने आप को कहते हैं ना समझाते रहते हैं कि मैं जब पूरी तैयारी कर लूँगा तब लिखना शुरू करूँगा। तो मैं हमेशा ये बोलता हूँ कि वो पूरी तैयारी कभी भी नहीं हो सकती, ठीक है, आप 50 साल के हो जाएँगे तभी आपको लगेगा और पढ़ने की जरूरत है अभी, तो वो वाला टाइम पीरियड कभी नहीं आएगा। It is an ongoing process, ठीक है, जैसे आप रेगुलरली पढ़ रहे हैं वैसे ही रेगुलरली लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो वो जो कि हमेशा बहुत सारे स्टूडेंट, अ, लाइक नहीं करते हैं, timemanagement नहीं करते हैं। 3 घंटे के पेपर में भी बहुत सारे बच्चे बाद में आके बोलेंगे हमारा 40 नंबर का पेपर छूट गया, 60 नंबर का, 80 नंबर का पेपर छूट गया, 200 में से 80 नंबर का पेपर भी, क्योंकि हमने बहुत समय ऐसे में लगा दिया, हमें समझ नहीं आ रहा था ऐसे में क्या लिखना है, हम बहुत सारी चीजें लिखते रहे और we were not able to manage the time.
पेपर छूट गया, ठीक है। अगर आप 80 नंबर का 60 नंबर का पेपर छोड़ के आओगे, there is no way you going to clear the examination. और अगर समहाउ आपने कट ऑफ क्लियर कर भी ली तो बिल्कुल मार्जिनली क्लियर होगा, फाइनल सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है, दैट इज फॉर श्योर। तो ये तीन चीजें हैं, मैथ्स पे फोकस ना करना, जीएस पे उतना फोकस ना करना, बिल्कुल ऐसे जीएस को सुपरफिशियली, वो कोट एंड कोट, मैं किसी बुक का नाम नहीं ले रहा हूं, जो एक बहुत स्टैंडर्ड बुक आती है, ल्यूसेंट पे फोकस करना, मतलब बिल्कुल फैक्चुअल चीजों पे फोकस करना। उससे खैर आज के समय पर अगर आप फैक्चुअल चीजों पे फोकस कर रहे हो तो CDS का भी जीके आपका, अ, या जीएस वाला पेपर अच्छा नहीं जाएगा, ये भी फॉर श्योर है, ठीक है। अगर आप सुपरफिशियली, अ, बहुत सारे बच्चे होते हैं जो आके कहते हैं कि जी हमने इंग्लिश में तो 70 ले लिए नंबर, बट जीएस में हमारे 18 नंबर बन रहे हैं, ठीक है, 15 नंबर बन रहे हैं, वो मिनिमम 20 मार्क्स चाहिए उसमें भी, ठीक है, मिनिमम 20 मार्क्स का क्राइटेरिया रखा हुआ यूपीएससी ने, तो वो क्लियर नहीं हो पाता है, ठीक है। तो उस केस में आपका रिटर्न क्लियर नहीं होगा। तो अगर आप बिल्कुल वो 20, 22, 25 नंबर या 30 नंबर वाले में हैं तो CAPF में नहीं काम बनेगा, ठीक है। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं कि जो दो सेट ऑफ कैंडिडेट्स की मैं बात कर रहा हूं, I know ये थोड़ा सेशन बड़ा जा रहा है, बट इसको अगर आप ध्यान से समझेंगे ना तो प्लानिंग सही कर पाएंगे। अ, CDS और अ, Civil Services aspirant में बेटर प्लेस्ड हैं CDS aspirant, जो कि सही में सूटेबल हैं CAPF में जाने के लिए, जो एक्चुअली पैशनेट हैं फोर्सेस को लेकर, वर्दी को लेकर। पर मैक्सिमम बच्चे जाते कौन है? Civil Services aspirants. That is the reason, क्योंकि उनको ये 3-4 पॉइंट्स कोई नहीं बताता है या उन पर वो फोकस नहीं करते हैं, तो वो हर साल एक एग्जाम होता है जिसमें 400-500 सीटें रहती हैं, ठीक है, CAPF, वो जिसमें कि वो ज्यादा सूटेबल हैं जाने के लिए, वो उस एग्जाम को मिस कर देते हैं, ठीक है जी। एक और बहुत बड़ा पॉइंट CDS के, अ, स्टूडेंट्स में जो मैं देखता हूं, CDS में जो, अ, गर्ल स्टूडेंट्स हैं, ठीक है जी, अब आप देखोगे CDS में गर्ल स्टूडेंट, वुमेन, अ, CDS जो ओटीए में वुमेन के लिए कितनी सीटें रहती हैं, 18 20, ठीक है, इसी रेंज में आपकी सीट्स रहती हैं, 18 20 25 हो सकती हैं। But the idea here is कि CAPF में सारी ओपन है आपके लिए, ठीक है, आपके लिए बिल्कुल ओपन है और आप उसमें कंपीट कर सकते हैं। और अगर आपके पास, अ, जो है, अ, कह लीजिए रिजर्वेशन का बेनिफिट है आपके पास, ओबीसी, एससी, एसटी, तो आपके लिए फिर एज का रिलैक्सेशन भी हो जाता है। और अगर आप किसी सेंट्रल गवर्नमेंट में सिविलियन एम्प्लॉय हैं तो भी आपको, अ, एज का रिलैक्सेशन मिलता है। तो ये सारे बेनिफिट जो हैं CAPF आपको देता है। और, अ, सबसे बड़ी बात, जैसे मैंने आपको कहा कि ये जो एग्जाम है, ये अगर आप देखेंगे बहुत ज्यादा बच्चे जो हैं बहुत ज्यादा तैयारी से नहीं देते। अगर कोई व्यक्ति थोड़ा सा डेडिकेटेडली इसके लिए पढ़ेगा तो वो इस एग्जाम को अच्छा कर सकता है, ठीक है। और इसके अलावा गर्ल स्टूडेंट्स के लिए मतलब जहां सिर्फ वो 20 सीटों पे कंपीट कर रही हैं, यहां पे पूरी 400 सीटें हैं, 500 सीटें हैं, ठीक है, जिनमें वो कंपीट कर सकती हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट एक और पॉइंट जो है इसमें आता है कि ये जो रिटर्न में ना आपका प्रेसी राइटिंग कैसे लिखना है, कॉम्प्रिहेंशन, ग्रामर। अब ग्रामर उन्होंने CDS के लिए जीएस इंग्लिश पेपर में पढ़ लिया, पर यहां पर वो ग्रामर बहुत अच्छे से लिखना कैसे है वो नहीं कर पाते हैं, ठीक है, तो वहां यहां पर भी वो एक कमी रहती है। अच्छा, अब मैं आता हूं उन स्टूडेंट्स पे जो हैं Civil Services के एस्पिरेंट, ठीक है, Civil Services के एस्पिरेंट। तो वो भी क्योंकि बहुत सारे बच्चे, आ, मैं आपको बता दूं कि मेरे को कांटेक्ट करते हैं जो Civil Services aspirants हैं, फिर वो कहते हैं कि जी हमारा स्कोर अच्छा नहीं गया, मतलब जितना लाइक दे हैव, अब उनके साथ ये वाली दिक्कत नहीं है कि उन्होंने generalstudies नहीं पढ़ा, उन्होंने generalstudies बहुत तसल्ली से पढ़ा है, ठीक है, बहुत अच्छा डेप्थ में पढ़ा है, मतलब उससे डेप्थ में generalstudies कोई नहीं पढ़ता है, ठीक है, तो उनके लिए ये वाला फैक्टर नहीं है। जो CDS स्टूडेंट्स के साथ फैक्टर है कि जीएस उन्होंने अच्छे से नहीं पढ़ा, इनके साथ ये वाला फैक्टर नहीं है। और कहीं ना कहीं जो जीएस की वेटेज है, जो मैंने अभी आपको बताया कि CAPF पेपर में काफी बड़ा पोर्शन जीएस का ही है, तो वो यहां पर स्ट्रांग होल्ड रखते हैं, ठीक है, वो सीधा सीधा स्ट्रांग होल्ड रखते हैं। पर, पर इसमें एक चीज जो Civil Services aspirant जो ध्यान नहीं देते हैं वो है साइंस का पोर्शन, ठीक है। अगर आप Civil Services का एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो वहां पर साइंस एंड टेक पूछता है, ठीक है, साइंस नहीं पूछता, जनरल साइंस नहीं पूछता, जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ठीक है, सीधा सीधा एनसीईआरटी से क्वेश्चन होते हैं। बट अगर आपने नहीं पढ़ा, आपने मतलब मान लो टेंथ क्लास में पढ़ा था, उसके बाद आपने साइंस नहीं पढ़ा, तो अब इवन बेसिक क्वेश्चन आपको नहीं पता लगेंगे, जो कि CDS aspirant बहुत अच्छे से कर लेगा, क्योंकि CDS aspirant ने साइंस बहुत अच्छे से पढ़ा है, ठीक है, वो नाइन्थ और टेंथ क्लास की एनसीईआरटी साइंस बहुत अच्छे से पढ़ के गया है, उसने इलेवेंथ ट्वेल्थ के भी कुछ टॉपिक्स करके गया है, तो वो साइंस में थर्टी में से हो सकता है चौबीस पच्चीस क्वेश्चन कर ले। और यहां पर, अ, जो, अ, Civil Services का एस्पिरेंट है वो कहीं ना कहीं मात खा जाता है। अगर बहुत आसान क्वेश्चन होगा फिर अलग बात है, जहां थोड़ा सा भी ट्रिकी क्वेश्चन पूछेगा वहां वो फंस जाएगा, ठीक है। हाँ, मैथ्स का जो पार्ट है, मैथ्स और रीजनिंग का, क्योंकि वो सीसैट के लिए भी प्रिपेयर कर रहा है, तो वो मैथ्स और रीजनिंग यहां पे कवर कर लेता है। अच्छा, अब आते हैं paper2। तो ये paper1 में क्या हो गया, 25 से 30 क्वेश्चन साइंस के, वो उसके वीक रह जाते हैं, ठीक है। दूसरा paper2 में क्या होता है, paper2 में जो एसे और आर्ग्यूमेंट राइटिंग है वो बहुत अच्छा लिख लेता है। अब उसको रिपोर्ट राइटिंग का, ठीक है जी, रिपोर्ट राइटिंग में एक फॉर्मेट है, ठीक है, वो पता ही नहीं है कि फॉर्मेट लिखना कैसे है, ठीक है, प्रेसी राइटिंग की उसने प्रैक्टिस नहीं करी, अ, उसको फॉर्मेट नहीं पता है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ग्रामर, ठीक है, उसने एज सच ग्रामर नहीं पढ़ी, जो कि 25 नंबर की आती है फॉर 25 मार्क्स, और बहुत सारे स्टूडेंट इस ग्रामर में 20, 22 मार्क्स तक स्कोर करते हैं, मतलब उनका ग्रामर का पोर्शन अच्छा है। अब आपने ग्रामर अच्छे से नहीं करी, रिपोर्ट राइटिंग का आपको फॉर्मेट नहीं पता, प्रेसी राइटिंग का फॉर्मेट नहीं पता कि प्रेसी राइटिंग कैसे लिखनी है, ठीक है जी, तो आपके साथ क्या दिक्कत हो जाएगी कि आपका paper2 में जितना स्कोर आना चाहिए, आप पहले जो 80 मार्क्स, 40 मार्क्स, ये जो 120 मार्क्स है, ठीक है, एसे और आर्ग्यूमेंट राइटिंग, ये तो आप अच्छा कर लोगे, बट जो रिपोर्ट राइटिंग, ग्रामर और प्रेसी राइटिंग है, ये आप उतने अच्छे से नहीं करके जाते हैं, खासकर ग्रामर वाला पोर्शन, ठीक है। ये फिर मतलब वो है कि जनरल अंडरस्टैंडिंग जिसकी है वो तो अच्छा कर लेगा, बट अदरवाइज वो मतलब इस इन पार्ट पे फोकस नहीं करता है। मतलब अराउंड 120 मार्क्स उसका अच्छा है, 80 मार्क्स पे वो फोकस नहीं कर पाता। और सिमिलरली साइंस के जो 25 से 30 क्वेश्चन है, डिपेंडिंग मतलब ईयर टू ईयर, तो वो paper1 में वो फोकस नहीं कर पाता है। तो यहां पर दिक्कत आ जाती है Civil Services aspirants के साथ, ठीक है। फिर बाद में जिसको लगता है कि यार साइंस तो बहुत आसान था, मैं पढ़ा नहीं था, अगर मैंने पढ़ा होता तो मैं I could have scored well. और ये वाला जो paper2 को स्पेसिफिकली, क्योंकि Civil Services में एक अलग तरीके से जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये वाला जो पार्ट है ये Civil Services में नहीं पूछा जाता है, ठीक है। तो ये यहां पर आप कह सकते हैं। अ, अच्छा, Civil Services में जो आपका पेपर आता है, अ, लैंग्वेज के दो पेपर आते हैं, ठीक है, जिसमें एक इंग्लिश का पेपर होता है और एक कोई भी ल-, जो रीजनल लैंग्वेज है आपकी, हिंदी हो सकती है, कोई भी रीजनल लैंग्वेज हो सकती है, उसको वो क्वालिफाइंग पेपर होता है, तो उस पर भी बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स फोकस नहीं करते हैं। यहां पर जो ये वाला पार्ट है, ये इसके मार्क्स जुड़ेंगे, फाइनल, अ, जो कह लीजिए मेरिट लिस्ट बनेगी उसमें आपके ये मार्क्स जुड़ेंगे। तो ये था आज का एनालिसिस। आई होप आपको ये समझ आया होगा, अ, जो मैं बताना चाह रहा हूं कि क्यों CDS aspirants और, अ, Civil Services के एस्पिरेंट CAPF में अच्छा स्कोर नहीं कर पाते हैं। उसका रीजन एक बहुत सिंपल मैंने आपको बताया कि ये जो CDS का एग्जाम है और ये Civil Services का एग्जाम है, और ये कहीं CAPF यहां बीच में लाई करता है, क्योंकि इसमें लाइक Civil Services की तरह रिटन पेपर भी है, ठीक है जी, और, अ, CDS की तरह जो जीएस का पेपर है उसमें साइंस भी है, मैथ्स भी है, सब कुछ है, ठीक है। तो it is like in between the both, और एक ही दिन में पेपर हो जाता है, ठीक है, एक ही दिन में दोनों पेपर हो जाते हैं। उसके बाद आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है, फिर आपका जो है, अ, इंटरव्यू है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा अपनी preparation को, अ, एक ट्वीक करना पड़ेगा, थोड़ा अलग से इसके लिए पढ़ना पड़ेगा। CDS aspirants के लिए मैं ये कहूंगा कि आपको अगर CAPF भी टारगेट करना है तो आपको अपनी जीएस को बहुत अच्छा करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब वो सुपरफिशियल लेवल पर जीएस पढ़ के काम नहीं चलेगा, ठीक है। अगर जीएस भी और इंग्लिश भी आप अच्छे लेवल पे, अ, प्रिपेयर कर लेते हैं, then there are very fair chances that you get like good rank in CAPF।
और एक्चुअल में अगर मैं कहूं तो they are best suitable for getting into the CAPF, but unfortunately they are not going. The reason is that they are not focusing on this part. That's all from my side. Thank you so much. I hope, uh, you have understood this analysis and you will make the changes, necessary changes in your preparation, uh, based on this analysis and do the needful. जय हिंद, वंदे मातरम। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।